नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका वैदिक नॉलिज चैनल में आज हम आपको नंदिश्वर यानि की गोल्डन बेल का स्टैचू घर में रखने के फायदों के बारे में बताएंगे आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही बल आइकन को भी दबा दे ताकि आपको हमारे चैनल के नए नए अपडेट्स मिलते रहें आज कल बहुत से स्टाचू यानि मूर्तियां बाजार में मिलती हैं लेकिन घर में रखने से पहले उसके पाएदे और नियम जान लेना अच्छा सावित हो सकता है इस वीडियो से पहले हमने गाई की मूर्ति, उंठ की मूर्ति, हाती की मूर्ति, इत्यादी, किफ्ट फायदों के बारे में और नियम के बारे में बताया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सारी वीडियो के लिंक आपको मिल जाएगी कई बार ऐसा होता है कि आज आपका बिजनस अच्छा चल रहा है लेकिन आपको बहुत अधिक मुनाफ़ा नहीं मिल रहा होता है तो आपको अपने ओफिस की तिजोरी के ऊपर नंदिश्वर इसे सूरे का प्रतीक माना गया है रख सकते हैं तो आप अपनी तिजोरी के ऊपर नंदिश्वर का स्टाचू रखे इससे आपका मुनाफ़ा दो तीन गुना भी बढ़ने की संभावना हो जाती है अगर आपका टाइम अच्छा चल रहा है और आपका बिजनिस अच्छा चल रहा है और उसके बावजूद भी आपके पास में पैसा जमा नहीं हो पाता है तो आप एक नंदिश्वर यानि की गोल्डन बैल का स्टाचू अपनी तिजोरी के ऊपर रख सकते हैं आपके ऑफिस या आपके घर में शुक्ता आजाएगी इस से आपके ऑफिस में जो क्लाइंट आएंगे वो आपको भिना ओर्डर दिये नहीं जाएंगी और आपकी इंकम का जो लेवल है वो काफी उपर हो जाएगा यहां नंदिश्वर यानि की गोल्डन बेल का स्टाचू रखने के फायदे हैं और यह सकरात्मक परिनाम है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें चैर करें और कमेंट करें धैन्यवाद